इन दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो वैरल हो रहा जिसे शायद आपने भी देखा हुआ इस वीडियो में पत्रकार एक मुखिया को मास्क नहीं लगाने पर चम कर पीटता है यह वीडियो जो भी देख रहा है उसे बड़ा मजा आ रहा है वहीं अब वीडियो पे पत्रकार की गुंड़ई को देखते हुए उस पर तमाम सवाल यू उठाय जा रहे है और उसके खिलाफ एफ आई आर तक करने की बात कही जा रही दरसल कॉंग्रेस समर्थक पत्रकार आदेश रावल में इस वीडियो को शेर करते हुए लिखा पत्रकारों से दोगस की दूरी और मास्क है जरूरी वह एक अनिक और समर्थक तहसीन पूर्णे वाला नेवी से आगे बढ़ाते हुए लिखा कि ये पत्रकार नहीं गुंडा है जो अपने दर्शकों को वही परोस रहा जो वे चाहते हैं बता दे इस वीडियो में पत्रकार मुखिया जी से कहता है यहां पर प्रकाश थोड़ा कम है इसलिए फोटो शूट के लिए कहीं और जाना होगा इसके बाद वो कहता है इधर आईए हम लोग फोटो लेते हैं यहाँ फोटो शूट होगा इसके बाद पत्रकार मुक्याजी को कौने में गर की दिवार के बगल में ले जाता है इसके बाद वो एक एक करके चार जापड मुक्याजी के गालों पर जम कर लगा देता है फिर प्रवक्त तहसीन पूनेवाला ने इस वीडियो को आगे बढ़ाते में लिखा कि यह आसुनिकार है और पुलिस को इस मामले में कारवाई करनी चाहिए साथी उन्होंने ब्रैकेट में आभी लिखा कि अगर यह वास्तविक हैं और मजाकिया वीडियो नहीं है तो इसी तरह कई अन्य लोगों ने भी इस वीडियो को शेयर किया और बताया कि कैसे पत्रकार ने चम कर मुख्या जिकी धुनाई कर दी अब हम आपको बता दें कि इस वीडियो की सच्चाई क्या है दरसल हर्श राशपूत के चैनल पर अपलोड किये गए इस वीडियो में इस पर्स्ट लिखा हुआ है कि इसे मनोरंजन के उद्देश से बनाया गया है और यह स्क्रिप्टेड है हर्श राशपूत अक्सर रिपोर्टर बनकर इस तरह की वीडियो बनाते रहते हैं इस बार उन्होंने पंचाय चुनाव के मद्दे नजर मुख्या उमीद्वारों वाला गया है जिसे मात्र कुरोना के मद्दे नजर मनोरंजन के लिए शूट किया गया है बता दे हर्श राशपूत ने इससे पहले भी रिपोर्टर बनकर अन्य कलाकारों के साथ ऐसे कई वीडियो शूट किये हैं वह यूट्यूबर है और उनके यूट्यूब चैनल पर लगब कि अच्छे से जाचपरक कर लेनी चाहिए